तो दोस्तो इस daily 10 questions की स्रीज में हम अपने building materials के SSCJ के previous year questions का revision कर रहे हैं दोस्तो आज इसका day 18 है तो दोस्तो आज हमारे 180 questions with full explanation of theoretical and practical knowledge complete होने वाले हैं तो इस daily 10 questions की स्रीज को दोस्तो आज का day start करते हैं और देखते हैं हमारे आज के 10 questions का है तो दोस्तो first question में हमसे पूछा गया है the result of VB test is expressed in terms of ठीके दोस्तो ये question आपसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है जो हमारा VB test होता है उसकी measuring unit क्या होती है ठीके दोस्तो सबसे पहली बाद दोस्तो मैं पता होने चाहिए VB test हमारा क्या होता है आपको इस VB test का एक apparatus दिखाऊंगा with the help of pictures वह आपको समझ में आ जागा कि ये test क्या होता है और ये इसका apparatus कैसा होता है ठीके दोस्तों सबसे पहली बाद हमाँ पता होने चाहिंखे दोос्तों होता है किसके यूज यूज होता है तो दोस्तों इसके अदर टैस्ट आपको पता होंगे वर के आप मुझे अंसर कमेट करके बता सकते हैं या फिर मैं आपको वहाँ पर replay करके बता दूँगा तो दोस्तों इसके option देखते हैं options हमसे क्या-क्या दिये गए हैं ठीक दोस्तों इसका पहला option है क्या इसा second में हम measure करते हैं, meter में measure करते हैं, newton पर mm square में measure करते हैं जितना सेकेंड ज़्यादा आएंगी तो हमारा कंक्रीट उतना ही कं वर्केबल होगा ठीक है तो मैं आपको इसका एपरेटरस दिखाता हूं लो तो इसका एपरेटरस कुछ इस तरीके का दोस्तो इसका होता है इसकी मैं आपको पूरी वरकिंग नेक्स्ट वीडियो में या फ दोस्तों मारा second question कौन सा है plastering is also cold as ठीक दोस्तों यह आपकी journal knowledge बढ़ाने वाला question है plastering को और हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों मुझे plastering के बारे में explain करने की जरूरत नहीं है वो आप सभी को पता होगा journal बात है एक civil engineer के लिए ठीक दोस्तों अब जानते है plastering को और हम क्या कहते हैं फिर उसे किस नाम से और जानते हैं क्या हम उसे pre casting के नाम से जानते हैं targeting के नाम से जानते हैं porting के नाम से जानते हैं फिर उसे polishing के नाम से जानते हैं ठीक दोस्तों तो इसका right answer दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ इसका right answer होने वाला है दोस्तों, «Pargating» क्योंकि दोस्तों, «Pargating» का है, पर मैं आपको बता देता हूँ, «Pargating» का मतलब होता है, किसी भी वॉल्प या किसी भी सरफेस को, with the help of किसी भी paste, especially, जो मारा लाइम मोटार होता है और स्मेंट मोटार होता है उससे कवर करना ही हमारा पार गेटिंग का मतलब होता है और दोस्तों सभी को पता होगा प्लास्टरिंग में भी हम यही करते हैं ठीक है दोस्तों यहां पर आपको प्रीकास्टिंग का मतलब भी पता होगा प्रीकास्टिंग म होता है नौर्मेल लेंग में तो हम उसे पॉलिशिंग कहते हैं ठीक दोस्तों कुछन नमबर ठेट देखते हैं आज का मारा समझ नमबर क्या है कुछन नमबर ठेट में दोस्त अपसे पूचा गया है बहुत ही जनल कोशन है in प्लास्टिंग करते हैं the first coat is cold आपको यह यहां पर बताना है ब्रैकिट में यहां पर क्या आगे जो मारा सबpex क्या क्या दिये गए हैं तो दोस्तों इसका राइट आंसर डोस्त मैं आपको पता li Deva under 님이 है ठीक है खृग्ये दोस्तों उसे हम अंडर कोट कहते हैं और इसी जो थीवर्णाब होनी चाहिए दोस्तों वह सकी थेखने सदीज्स होनी चाहिए 10 से 15 mm इसकी thickness होनी चाहिए ठीक है दोस्तों यहां पर यह आपको clear हुआ अब हम देखते हैं हमारा question number fourth हमसे question number fourth क्या कहता है which of the following statement is true कौन से statement दोस्तों हमारा true है यह हमसे पूछा गया है mud plastic does not require curing curing का आपको मतलब पता होगा दोस्तों mud plastic require curing it depends on situation ठीके दोस्तों यह आपसे mud plastic जो हमारी होती है उसकी picture भी मैं आपको दिखा दूँगा वो कैसी दिखती है mud plastic दोस्तों तो इसमें आपसे true इसका पूछा गया जी हमारा statement था वो कुन सा statement true है तो ठीके दोस्तों इसके option देख लेते हैं हम आपको picture दिखाने वालों उससे आपको समझ में आ जागा कि उस पर curing की requirement क्यों नहीं होती तो दोस्तों यह person आपको दीख रहा है यह महिया पर mud plastic कर रहा है ठीके दोस्तों अब आपको mud पता होगा दोस्तों mud की property क्या होती है जैसे ही वह water के contact में आने लगती है या mud दोस्तों मारी के अंदर हमारी एक type की मिट्टी ही होती है और आपको पता है जब भी मिट्टी मोश्र के contact में आती है उसका volume increase होने लगता है तो दोस्तों यह क्या होता है जब भी हम इसकी curing करेंगे तो दोस्तों यहां से छूट जा है यह भी आपकी journal knowledge बढ़ाने वाला ही एक question है the quality of water governs the strength of concrete ठीक दोस्तों जो हमारा strength होती है concrete की water पर depend करती है फिर उसकी quality पर depend करती है उसकी strength बिल्कुल सही बात है दोस्तों जो मारा concrete होता है उसकी strength water की quality पर depend करती है the quantity of water required for concrete ठीक है depends upon the grading of aggregate method of compaction बिल्कुल सही बात है दोस् concrete की जो होता है हमारा उसकी grading पर depend करती है aggregate की grading पर depend करती है और उसके method of compaction पर depend करती है ठीक है दोस्तों अगला option देखते हैं क्या दिया option number 10% access of water reduce the strength of concrete by 15% बिल्कुल दोस्तों यह सही बात है ठीक है दोस्तों एक बात में इस point से related आपको बता देता हूं जो हमारी access of water होती है वह उस concrete को workable तो जरूर बनाती है याद रखे water अगर हम बढ़ा देंगे तो उसकी जो दोस्तों हमारी workability होगी वह बिल्कुल increase हो जाएगी लेकिन अगर हम water को कम करते हैं तो हमारी strength increase होती है ठीक है दोस्तों लेकिन यहां पर workability बढ़ेगी water बनाने पर उसकी strength घटेगी ठ ठीक है दोस्तों तो इसका right answer दोस्तों क्या है option no.4 all options are correct इसका right answer है आज का मारा question no.6 लेखते हैं दोस्तों question no.6 में हमसे क्या पूचा गया है in method of voids for determination of the quantity of cement phase it is assumed that जब भी दोस्तों हम determination of quantity of cement करते हैं with the help of voids method ठीक है दोस्तों तो यह हम क्या assume करते हैं यह आप से पूचा गय question है मतलब बहुत journal knowledge बढ़ाने वाला question है as a civil engineer तो दोस्तों देखते हैं voids in coarse aggregate are filled with fine aggregate बिल्कुल सही बात है दोस्तों जोमारे voids होते हैं coarse aggregate के अंदर वो हमारे fine aggregate की help से fill हो जाते हैं option no.2 क्या है voids in fine aggregate are filled with cement paste बिल्कुल सही बात है दोस्तों cement paste और water की help से जो हमारे voids होते हैं fine aggregate के अंतर वो fill हो जाते हैं ठीक दोस्तों और हमारे cement paste के जो हमारे weights होते हैं वो with the help of water fill हो जाते हैं यह बात हमेशा याद रहे कि दोस्तों और यह देखते हैं हमारे option no.3 क्या volume of aggregate is equal to the total weights in course aggregate plus 10 एक्स्ट्रा 10 एक्स्ट्रा 10 एक्स्ट्रा बिल्कुल सही बात है दोस्तों तो इसका भी राइट अंसर क्या all options are correct ठीके दोस्तों question no.7 देखते हैं question no.7 में हमसे क्या पूचा गया है the 28 days cube strength of mass concrete using aggregate maximum size 5% for gravity damn should be दोस्तों इसमें आपसे क्या पूचा गया है मैं आपको question explain कर देता हूँ पहले इसमें दोस्तों आपसे पूचा गया है जो हमारा cube strength होती है जब भी हम अपना concrete का एक cube बना लेते हैं ठीके दोस्तों जिसमें हमारा aggregate का maximum size है वह 5 cm है अगर हम उसको use कर रहे है gravity देम में तो दोस्तों उसकी 28 डे में उस cube की strength कितनी होनी चाहिए या फिर कितनी होती है यह आपसे पूचा गया है तो दोस्तों इसका right answer दोस्तों होगा option number 4 मतलब उसका 200 kg 200 kg स्क्वाइर से 200 kg पर cm स्क्वाइर से कम होती है ठीके दोस्तों या फिर कम होनी चाहिए यह आपसे पूचा गया था बहुत simple question बहुत general knowledge बढ़ाने वाला question दोस्तों तो दोस्तों अगर आपने मेरी और वीडियो से नहीं देखिए मैं उसका link आपके लिए description में दे दिया है आप मेरी और वीडियो देख सकते हैं और दोस्तों आपको मेरा चैनल पसंदार है या फिर वीडियो चे लग रहे है तो प्लीज चैनल को subscribe कीजिए और अपने friends के साथ share कीजिए जो किसी भी competition के तयारी कर रहे है civil engineering से related अपना 8 question दोस्तों हम यहाँ पर देखते है हमारा 8th question क क्या पूचा गया है हमसे what do you mean by warehouse pack of cement ठीक है दोस्तों आपसे पूचा गया है जो हमारा warehouse packing होती है यह जो मारी टर्म है warehouse pack इससे हमारा क्या मतलब होता है ठीक है दोस्तों दोस्तों देखते हैं इसका क्या मतलब होता है option number 3 दोस्तों यहाँ पर यह देख लीजिए यह इसका right answer है बिल्कुल warehouse pack का मतलब क्या होता है warehouse pack of cement इसका मतलब क्या होता है pressure compaction of the bag on lower layers ठीक है दोस्तों जो हमारा pressure होगा जो हमारा following refer to the process of proper and accurate measurement of concrete ingredient for uniformity of proportion दोस्तों मैं इस question को आपको explain करता हूँ यह question मैं आपको previous video में कही ही बार बता बता चुका हूँ इसी सरीज में मैं आपको एक बार फिर से बता जाओं I इसमें क्या पूचा गए जब्व्य हम अपना concrete measure करते हैं ठीक है तोस्तों याद रखिए concrete measurement होते हैं जो वह कॉन से 5 ingredient होते हैं और उनमें से चार मेन इंगरेट होते हैं आप मुझे जल्दी से comment करकर बताई यहमें वहाँ पर आपको रिपलाई करूँगा जुरूर रिपलाई करूँगा दोस्तों ये दोस्तो का right answer दोस्तो इसका right answer option number four batching मतलब जो मारा दोस्तो batching होता है with the help of batching हम concrete के जो ingredient होते हैं वो accurate और proper proportion में या proper ratio में उन्हें हम with the help of batching भी find out करते हैं ठीक है दोस्तो बैचिंग दोस्तो हमारी two types की होती है एक weight batching होती है और एक दूसरा हमारा volume batching होती है आपको पिक्चर में देखाने वाल हूं देखा दूआ कि फोर्मा होता क्या है आप सभी लोग उससे जरूर अवेर होंगे ठीक है दोस्तों तो 35 लीटर फोर्मा जो होता है बाई मेजरिंग ओफ जिसके लिए हम जिससे हम अपनी अग्रिगेट मेजर करते हैं बाई वोल्यूम इसकी लेंथ कितनी बताई गई थी इसकी लेंथ होती है इसकी zwijet सेवं कितनी इसकी विद्शार कीजिए और अपना फिड़िश्क दिरना दोस्तोो م helmets के रिए हेली है कितनी होती है थीक है दोस्तों अगर आपके यह वीडिव अच्छे लग तो प्लीज चैनल को शेर कीज और अपना फीड़ेग दिरना दोस्तों बिलकुल नहीं थैंक यू फॉर वाचिंग थैंक यू फॉर यूर सपोर्ट एंड शेर प्लीज चैनल को सपोर्ट करते रही है और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग आइस थैंक यू